जिया नाना को भी ले चलो,
चलो हमको भी ले चलो।
बोसी ना तो पापा। जिया
जल्दी आप आओ ना।
हाँ बा। जिया बैठो, गिर जाएगी। जियो इधर देखो जिया, क्या करती है जीवी? जिया आ गई अपना जगह में। जियो कहाँ है जिया? जिया घूमने जा रही है।
जिया
जिया चलो मामा के पास आओ।
सो गई है सीट में।
आज जिया बहुत दिनों के बाद घूमने निकली है। और कहाँ हम लोग लेके जा रहे हैं वैभव जिया को?
सूर्य मंदिर।
जिया सूर्य मंदिर जा रही है आज घूमने। जिया को पता नहीं है, जिया को लग रहा है कि हाँ बस ऐसे ही गाड़ी में घूमना है। जिया मस्ती से बैठी हुई है।
जिया को बस गाड़ी चाहिए।
हाँ जिया को सिर्फ गाड़ी में घूमना है।
खड़ा भी रख दो गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं है।
जिया इधर देखो बेटा।
जिया
जिया
ए जिया, जिया आओ इधर आओ, आओ बेटा
जिया देखो मामा बुला रहा है ना।
आओ इधर आओ। कैसे खड़ा हो यहाँ पर?
जिया बहुत समझदार बच्ची है, लेकिन हाँ सिर्फ अपना मामा का बात सुनती है।
आ गई,
हम लोगों के घर से सूर्य मंदिर 5 मिनट का दूरी पे है और सूर्य मंदिर झारखंड का one of the best place है, जहां हमको लगता है हर किसी को आना चाहिए। यहाँ का एटमॉस्फेयर, यहाँ का सारा कुछ, आप एक बार आएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ से ज़्यादा सुकून कहीं नहीं है। तो आज हम लोग वहाँ जा रहे हैं जिया को लेके। हालांकि बारिश हुई है तो हम लोग ऊपर नहीं जाएंगे, हम लोग नीचे ही रहेंगे। तो चलिए हम लोगों के साथ। आप देख सकते हैं जिया एकदम मस्ती से नज़ारा ले रही है, व्यू देख रही है जिया। जिया बहुत छोटी सी थी जब इसको लेके हम लोग सूर्य मंदिर आए थे, तब जिया स्कूटी में ही आ गई थी और अब जिया स्कूटी से आने जाने लायक रही नहीं है।
गिराती नहीं।
हाँ, हालांकि बहुत सारे लोग होते हैं जो बच्चा लोग को स्कूटी में चलने के लिए ट्रेंड करते हैं, पर हम लोग कभी बच्चा को स्कूटी से लेके नहीं निकले हैं। जब छोटा था ये लोग गोदी में लेके ही घूमते थे, लेकिन बड़ा होने के बाद फिर हम लोग जानबूझ के नहीं कि क्यों रिस्क लेना, क्योंकि हम लोगों का घर हाईवे पड़ता है।
आज देखो जिया का घर का लाइट सब जल गया।
हाँ देख सकते हैं आप, वैभव जिया का मामा ड्राइव कर रहा है। <laughs> ये हमारा बुंडू है। अभी हम लोग अपने घर से निकले हुए हैं। थोड़ा वक्त लगेगा हम लोगों को पहुंचने में, क्योंकि हम लोगों का घर बिल्कुल टाउन में है, तो यहाँ से हाईवे पे आना, फिर सूर्य मंदिर के लिए हम लोगों को टोल क्रॉस करना पड़ता है। हालांकि ये टोल प्लाज़ा ज़्यादा बड़ा नहीं है, पर बहुत ही खूबसूरत है। आपको यहाँ का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत लगेगा देखने में। देख सकते हैं आप लोग कि हम लोग टोल प्लाज़ा पार कर रहे हैं।
और हम लोग का टोल नहीं कटता है, क्या है कि यहाँ जिया का रोला है,
हाँ, अब यहाँ पे थोड़ा सा ये लोग नौटंकी करेगा,
कुछ नहीं, पैसा नहीं लगता हम लोग का टोल का। देखिए जिया का खौफ, जिया को देख के ही हटा दिया।
हम लोगों को टोल देना नहीं पड़ता, इसके पीछे बड़ा रीज़न है। हम लोग हाईवे पे आ चुके हैं और हम लोग अब बहुत जल्दी सूर्य मंदिर पहुंचने वाले हैं। हालांकि शाम हो गया है, घर से हम लोगों को हिदायत मिला है कि ज़्यादा देर नहीं करना है क्योंकि बारिश का मौसम है।
देखो हमारे।